Hello friends, welcome back to my channel NG fashion style. मैं मन्नत खान आज आपके साथ ये तीन Easy hairstyle शेयर करने वाली हूँ। ये काफ़ी स्टाइलिश hairstyles हैं। अगर आप चाहें तो ड्रेस, सूट या फिर किसी भी तरह के ड्रेसेस पे जो है जीन्स वगैरह पे कैरी कर सकते हैं। ये hairstyle बहुत ही अच्छे और बहुत ही स्टाइलिश लगते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे सबसे पहले ये मैंने अपने बालों को पोनीटेल बनाई है यहाँ पे, और यहाँ पे मैंने किसी भी hairstyle में जो है कोम का यूज़ नहीं किया है। सारे जो hairstyle मैं बिना कोम के ही बना रही हूँ। तो फिंगर के हेल्प से मैंने जो है कोम करते हुए अपनी पोनी बनाई है। उसमें बाद रबर बैंड जो है डाल लिया है। उसके बाद यहाँ पे मैंने दो दो स्टेप में जो है बालों को कन्वर्ट कर लिया है। उसके बाद उसके ऊपर एक रबर बैंड और मैंने लिया है, उसको ट्विस्ट करके जो है रबर को जो है उसको पहना दे रही हूँ। एंड उसके बाद सारे बालों को टर्न आउट करके, यानी कि दो पे दो जो फंदे डलते हैं ना, वो वैसे फंदे मैंने डाल लिए हैं। और उसके बाद इसको जो है राउंड करके इसको बन बना लूँगी अच्छे से। तो आप जैसे देख सकते हैं इस तरीके से मैंने बन बना लिया है। इसको अच्छे से आप चाहे तो पिन की हेल्प से सिक्योर कर सकते हैं। मैंने इसको अच्छे से ऐसे ही सिक्योर कर लिया है। और उसके बाद जो है मैंने आगे को मैसी लुक दे रही हूँ। हल्के से मैंने बालों को थोड़ा सा खींच लिया है ताकि एक फ्लफी जो है मेरा फेस पे जो हेयर है वो लगे और चिपटे चिपटे से ना लगे। तो ये था मेरा फर्स्ट hairstyle. तो ये hairstyle अगर आपको अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं, मैं ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस जो है अपने चैनल पे लेकर आती रहती हूँ। सेकेंड hairstyle से यहाँ पे मैं शुरू करती हूँ। मैंने बालों को ओपन कर लिया। उसके बाद यहाँ पे मैंने थंब लिया है। दोनों थंब से मैंने जो है जो है कोम जैसे करते ना ऊपर सेंटर में, वहाँ पे मैंने ऐसे मांग निकाल ली है। उसके बाद मैंने सारे बाल जो ऊपर के हैं उनको लेकर उसको जो है रबर बैंड कर लिया है अच्छे से, जैसे कि आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हल्का हल्का से मैंने बाल खींच लिए हैं ताकि जो है एक मैसी लुक क्रिएट हो मेरे जो बाल हैं उसमें। और उसके बाद जो सारे बाल जो हैं उसको उसकी मैंने पोनी बना ली है। पोनी अच्छे से बनाएं और टाइटली बनाएं, वरना जो आपके जो ये लुक है ना वो अच्छा नहीं आएगा। उसके बाद आपने थोड़ा सा और बालों को फ्लफी करना है, मैसी लुक देना है, जिससे आपका जो फेस है ना वो अच्छा लगेगा और बाल चिपटे चिपटे नहीं लगेंगे। एंड उसके बाद यहाँ पे मैंने थोड़ा सा नीचे उसके बाद एक रबर बैंड और डाला है। जिस जिस कलर की भी आप ड्रेस पहने हो सेम उसी कलर का रबर बैंड डालेंगे तो और भी ज़्यादा अच्छा लगता है। उसके बाद यहाँ पे जो मैंने रबर बैंड डालने के बाद उसको थोड़ा से बालों को खींच दिया है और ताकि जो है एक जो है फ्लफी फ्लफी से जो बलून टाइप में यहाँ पे जो मेरे बन जाए।
चोटी बन जाए इसकी। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे तीन चार रबर बैंड से जो है अपनी चोटी बना ली है। आप भी इस तरीके से आपके जितने बाल हों आप उसमें रबर बैंड डालते जाएं और जो है अपनी चोटी बनाते जाएं और जो है बालों को थोड़ा थोड़ा सा खींचते जाएं ताकि जो आपके जो फंदे हैं ना, जो कि रबर बैंड से बने हैं, वो अच्छे से फ्लफी हो जाए। तो आप देख सकते हैं ये है मेरा नेक्स्ट लुक। तो आई होप सो कि ये लुक आपको पसंद आ रहा हो। लुक पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए गाइड वीडियो को। और आप पीछे से देख सकते हैं कितना ज़्यादा प्रिटी लग रहा है। तो चलिए अपने next and third hair style की तरफ बढ़ते हैं। पहले मैंने बैकवर्ड मोशन में जो है सारे बालों को कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे मैंने इसको सेम वैसे ही प्रोसीजर में पोनी बनाई है। पोनी टाइटली बनाए वरना आपका जो बन है ना तो वो नीचे को हो जाएगा तो वो अच्छा नहीं लगेगा। अगर आप टाइटली पोनी बनाते हैं तो इससे आपके जो Hairstyle है वो अच्छा लगेगा और आपका जो बन है वो आपके जो है अच्छे से लंबे समय तक आपके टिका रहेगा, ढीला या लूज़ नहीं होगा। उसके बाद आपने देख सकते हैं यहाँ पे मैंने रबर बैंड लिया है, उसको हल्के से खींच के एक जो बालों वाला रिबन आता है आप वो वाला रिबन ले सकते हैं। बहुत सारे मार्केट में आपको मिल जाएंगे, आप चाहे तो ऑनलाइन भी देख सकते हैं, ऑनलाइन भी हेयर रिबन मिल जाते हैं। उसको मैंने इस तरीके से डाल लिया। उसके बाद यहाँ पे मैंने उस रिबन से नॉट बना ली है। अच्छे से नॉट लगा लें। उसके बाद आपने क्या करना है कि मैसी लुक देना है, हल्के से बालों को खींचना है ताकि एक अच्छा सा एक पफ बन जाए। आपको विदाउट एनी पिंस के आपको अच्छा से एक पफ बनाना है, यानी हल्का हल्का सा खींचते जाएँ तो आपका जो बाल हैं वो आपके जो चंपू टाइप नहीं लगेंगे। उसके बाद आपने क्या करना है, बालों को दो पार्ट में डिवाइड करना है एंड उसके बाद रिबन के साथ एक पार्ट से आपको जो है फंदे वाली चोटी जैसे बनाते हैं हम लोग तीन बल वाली, वैसे ही एक रिबन, दो रिबन की हेल्प से एक बालों की हेल्प से जो है जहाँ पे चोटी बना लेना है। एक साइड के बाल जो हैं वो आगे कर लीजिए अच्छे से। उसके बाद आपने चोटी बना दे जाना है रिबन के साथ में एंड उसके बाद आपने क्या करना है, इसको राउंड अप करना है और इससे अच्छा सा एक बन बनाना है। तो यहाँ पे मैंने बन बना लिया। आप इसको पिन की हेल्प से सिक्योर कर लीजिए, मैं इसको ऐसे ही आपको दिखाने के मारे ऐसे कर रही हूँ। उसके बाद जो अदर के बाल जो आपके बचे हैं उसको अच्छे से इसको लपेट लीजिए, एक बन बना लीजिए एंड उसके बाद पिन से सिक्योर कर लीजिए। तो सी आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा प्यारा ये Hairstyle लगता है, रिबन के साथ काफ़ी स्टाइलिश लगता है। अभी तक आपने जितने भी बन बनाए होंगे वो ऐसे ही बनाए होंगे, लेकिन रिबन के साथ अगर आप ये Hairstyle या वो बन बनाते हैं वो बहुत ही अच्छा और बहुत ही क्लासी लगता है। आप जीन्स के साथ भी इसको कैरी कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा स्टाइलिश लगता है। तो ये थी आज की वीडियो। आई होप से कि वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई लाइक शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ, जब तक के लिए अपना ख्याल रखें। बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।